अगर आपके होठ में सूजन हो चुका है या हमेशा सूजन रहता है तो इसे हम लोग साइंटिफिक भाषा में ANGIOEDEMA कहते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ कि इस ANGIOEDEMA होने के क्या कारण होते हैं या फिर इनके क्या Symptoms हैं और treatment क्या है जिससे कि हम लोग इसे बच सकते हैं। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपकी डॉक्टर ज्योति पांडे। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके की होठ जो है वो सूज जाते हैं। होठ का मतलब या तो वो अपर लिप है या लोअर लिप है या फिर दोनों, ऊपर और नीचे दोनों होठ में सूजन काफ़ी बनी हुई रहती है, काफ़ी मोटे मोटे होठ दिखने लगते हैं। जब हम उसे प्रेस करते हैं तो वो काफ़ी हार्ड हो जाती है। तो अक्सर ये तब होती है जबकि हमारे जो ब्लड वेसल्स होती हैं उनसे फ्लूइड जो है उनमें जम जाता है। ये देखने में बहुत ज़्यादा अजीब सा दिखाई देता है और मन में ये डर लगा रहता है कि ये क्यों हो जाता है, ये किन कारणों से हो रहा है। तो मैं यही आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो इसके होने के क्या क्या लक्षण होते हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। सबसे पहले वहाँ पे urticaria सा होने लगेगा, इचिंग सा होने लगेगा, आपके जो होठ हैं वो काफ़ी रेडनेस होने लगेंगे, पफीनेस उसमें दिखाई देंगे ना। और जब आप उसको देखते हैं तो स्किन जो होती है काफ़ी ब्राइट और चमकदार सी दिखाई देने लगती है। कभी कभी उसमें पेन होता है, कभी पेन नहीं होता, ये दोनों कंडीशंस में होते हैं। अगर पेन है तो मेडिकल इमरजेंसी की ज़रूरत पड़ सकती है और अगर पेनलेस है तो वो अपने आप ही 3 दिनों में सबसाइड हो जाता है। अब ये किन कारणों से होते हैं, कारण को समझ लेते हैं। सबसे पहले तो होता है हेरिडेटरी। अगर मम्मी पापा में है या दादा दादी में है ANGIOEDEMA, आप में भी हो, इस टाइप का अगर हेरिडेटरी कोई ANGIOEDEMA है तो वो पेनलेस रहता है और ये रहता है, हमेशा रहता है। मतलब ऐसा नहीं है कि अभी ये रहा और कुछ दिनों के बाद ये अपने आप से ठीक हो गया। आपके होठ में स्वेलिंग जैसी वो हमेशा आपको दिखाई देगी, ये एक नॉर्मल कंडीशन मान सकते हैं। सेकेंड जो होता है वो एलर्जी की वजह से हो सकता है। बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीज़ों से एलर्जी होती है। जैसे कि अगर हम लोग फूड आइटम्स की अगर बात करते हैं, बहुत सारे लोगों को फ्रूट से भी एलर्जी होती है, किसी को सिट्रस फ्रूट से एलर्जी होती है, किसी को स्वीट फूड से एलर्जी होती है, किसी को सेल फिश जो होती है उससे एलर्जी होती है, प्रॉन से एलर्जी होती है, डेयरी प्रोडक्ट से एलर्जी होती है, प्रोटीन रिच डाइट अगर होती है किसी किसी को उनसे भी एलर्जी होती है। तो इस तरीके से एलर्जी जो होती है वो कई तरह की हो सकती है। तो एलर्जी की वजह से भी आपका ANGIOEDEMA होता है। और कभी कभी जब मौसम चेंज होता है, जैसे कि अगर गर्मी बरसात का मौसम है और उससे अगर सर्दी आना स्टार्ट हो गया है तो उस वजह से भी लोगों में एलर्जी होती है। मतलब गर्म या फिर ठंडा दोनों अगर मौसम अगर चेंज होते हैं तो भी बहुत सारे लोगों में ANGIOEDEMA देखने को मिलता है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अगर कोई treatment लिए हुए हैं, चाहे वो डेंटल ट्रीटमेंट है या फिर कोई मेडिकल ट्रीटमेंट है, तो वो ट्रीटमेंट की वजह से भी बहुत सारे लोगों में ANGIOEDEMA देखने को मिलता है। जैसे कि अगर कोई पेन किलर लेता है जिसको कि NSAID बोलते हैं, उसमें आइबुप्रोफेन से लोगों को एलर्जी हो सकती है, किसी किसी को antibiotics से भी एलर्जी होती है, या फिर कोई बहुत लंबे समय तक हाइपरटेंसिव गोलियां अगर खाते हैं तो उनसे भी प्रॉब्लम होती है।
खून को पतला करने वाली जो मेडिसिन्स आती हैं, एस्प्रिन की गोलियां आती हैं, उनसे भी लोगों को ANGIOEDEMA होता है। तो इस तरीके से बहुत सारे ऐसे कारण हैं जिनकी वजह से ANGIOEDEMA होता है। कुछ इंसेक्ट्स या फिर कुछ कीड़े के काटने की वजह से भी ANGIOEDEMA होता है, जो कि देखने में बहुत ज़्यादा ख़राब लगता है, लेकिन वो 3 से 4 दिनों में अपने आप ही सबसाइड हो जाता है। कुछ ऐसी डिजीजेज होती हैं, ऑटो इम्यून डिजीजेज। तो इस तरीके से बहुत सारे ऐसे Symptoms हैं और बहुत सारे ऐसे कारण होते हैं जिनकी वजह से ANGIOEDEMA होता है। कुछ के तो रीजंस पता भी नहीं चलते हैं, इडियोपैथिक हम लोग उसको बोल सकते हैं, क्योंकि वो किस कारण से हुआ है बहुत सारे टेस्ट करने के बाद भी पता नहीं चलने पाता है। इसके लिए आपका ब्लड टेस्ट किया जा सकता है। तो ब्लड टेस्ट में आपका वो प्रोटीन से अगर आपको एलर्जी होती है तो वो पता चल जाता है, या फिर खाने में किसी चीज़ से अगर प्रॉब्लम है तो भी आपका पता लगाया जा सकता है। एलर्जी टेस्ट भी होती है जिससे कि पता लगाया जा सकता है कि आपको किन कारणों से ये प्रॉब्लम जो है वो होती है। ANGIOEDEMA जो होती है वो अक्सर अपर लिप लोअर लिप पे देखने को मिलता है, पर कभी कभी पेरी अपाइकल जो रीजन होती है वहाँ पे भी स्वेलिंग जो है वो देखने को मिलता है। कभी कभी कंडीशंस इतने ज़्यादा सीवियर हो जाते हैं कि गले में भी जो है स्वेलिंग देखने को मिलती है, जिससे कि सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है। तो इस तरीके से अगर किसी को सांस लेने में प्रॉब्लम होने लगती है तो उसको हम लोग एनाफाइलेटिक शॉक भी बोलते हैं, जिससे कि ब्लड का सप्लाई अच्छे से प्रॉपर नहीं होने पाएगा, इंसान की डेथ हो सकती है। ये एक बहुत सीवियर मेडिकल इमरजेंसी है। अगर किसी को इस टाइप का अगर प्रॉब्लम होता है तो उसे तुरंत ही अपने नियर हॉस्पिटल में चले जाना चाहिए और इसका treatment जल्द से जल्द कराना चाहिए। कुछ ऐसे कंडीशंस होते हैं जैसे कि अगर किसी को इंसेक्ट काटने की वजह से अगर ANGIOEDEMA है तो वो 3 से 4 दिनों में या 7 डेज मैक्सिमम वो अपने आप ही सबसाइड हो जाते हैं। एलर्जी से अगर ANGIOEDEMA है तो जब भी आप वो फ्रूट्स लेंगे, वेजिटेबल्स लेंगे या कोई वो प्रोडक्ट लेंगे तो आपको हमेशा ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आप ये पहचान बहुत जल्द कर लीजिए कि आपको किन चीज़ों को खाने की वजह से ANGIOEDEMA होता है। अगर कोई treatment या कोई मेडिसिन की वजह से है तो वो आपके ब्लड टेस्ट से पता चल जाता है और आपके डॉक्टर आपको ये वो चीज़ लेने से मना कर देते हैं। तो इस तरीके से इसकी जो treatment है वो कंडीशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करता है कि क्या क्या कंडीशंस के से आपको हुआ है, वो कंडीशन को वहीं पे रोक दिया जाता है। और अगर जैसे अगर आप कोई treatment लिए हैं, अचानक से अगर आपके होठों में सूजन अगर होना शुरू हो गया है तो बहुत सिंपल है, केमिस्ट शॉप में जाइए, ये एंटी एलर्जी कोई भी मेडिसिन लीजिए, वो आपका ठीक हो जाएगा। मतलब हार्डली वो 3 दिन रहेगा, वो ठीक हो जाएगा। अगर पेनलेस कंडीशन में है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर पेनफुल कंडीशन में है तो आपको ज़रूरत पड़ती है अपने डेंटिस्ट से मिलने की कि प्रॉब्लम क्या है आपका पता चल जाए और treatment क्या करना है वो भी जल्द से जल्द किया जाए ताकि आगे चल के कोई प्रॉब्लम ना हो। कोई सर्जरी की वजह से अगर ANGIOEDEMA होती है तो वो धीरे धीरे सही हो जाएगी, टेंशन की बात बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि जैसे जैसे हीलिंग होगी वैसे वैसे ही आपकी ये प्रॉब्लम जो होगी वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो I hope कि ANGIOEDEMA को लेकर के आपको बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं करना है। अगर प्रॉब्लम है तो अपने नियर डेंटिस्ट या फिर हॉस्पिटल में जा कर के आप उसे दिखा सकते हैं और treatment ले सकते हैं।
अगर आपके मन में कोई भी सवाल रहा होगा तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगी उसका आंसर करने की। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही नए नए इंफॉर्मेटिव वीडियोज़ आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, आसपास के लोग का ध्यान रखिए। Take care, bye bye.